ओम स्थापकायच धर्मस्य सर्वधर्मसरूतु अवतार वरिस्थाय रामकृष्णाय देनम। जननी मुषारदां देवं रामकृष्णम् जगत्रूं पादपद्मे पयो स्थ्वा प्रणमामी मुहुनुह। नमस्री तिराजाय दिवेकानन्द सूरे सच्चित सुख स्वरूपाय स्वामी नीता पहारी। ओम पादथाय रत्थिवोधितां भगवता नारायने नस्वयं व्यासेन ग्रथितां पुराण उनिनां मठ्धे महाभारतम अध्वयतामृत्वर्शिनिं भगवतिं अस्टादशाध्याई नीं। अम्बत्वाम अरुसंदधामी भगवत्खीते भवर्वेशिनिं। वसुदे वसुतं देवं कंसचानूरमर्गनं देवकी परमानंदं। हम लोग यहां पर गीता का अध्ययन कर रहे हैं। हम क्लास में आध्ययन कहना ही होगा। और गीता यक्यी ही हो गया। हमारे भारतीय संस्कुर्टी के हिजाब से कोई भी सास्त्र का अध्ययन करना मने एक यक्य में आपका भाग लेना। तो गीता रुक्वी ज्ञान यक्य का हम लोग यहां आयोजन किया है। और उसी पर हम धीरे धीरे आगे बढ़ रहे हैं हमने देखा पिछले क्लास में हमने देखा कि यहां जो गीता ग्यान एक गीता रुपी सास्त्र भगवान के स्री मुख से निकला हुआ है भगवान स्री कृष्णे का रिधा है और एपरम ब्रम्म भगवान ने इस धर्ती पर जन्मक रहन करके ब्राम्मनक की रक्षा के लिए धर्म की रक्षा के लिए जन्मक रहन किया और कैसा है जन्मक रहन किया ऐसा लगता है तिन्तु वे परम्म सरूफी है अपनी जो माया है माया को सुकार करके इस पुत्वी पर उन्होंने चद्मक रहन किया और यही उब्देश पीता जो सर्ववेद सास्त्रों का सार है यह जो सर्ववेद का सार है यही उब्देश पर हर्जिन को करते हैं अब सर्ववेद में आपने भारतिय सास्त्रों के अनुसारों पुनिशत बोलो, योग सास्तर बोलो, जितना भी हम पड़ते हैं, अज सभी का सार गीता में, अगर आप गीता का ज्यन ठीक से करें, तो भारतिय संस्कृति, भारतिय सास्तर का संपुन ज्यान आपको आ सकता है, तो हम आगे धीरे धीरे गीता में देख रहे हैं, गीता सार गोलने से, गीता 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 भुलने से थ्यारी का भाव उत्पन्न होता है, तो गीता का जो सार है, वहत क्या है त्यार, और उसके पश्याच सी रामकुष्णद्यों कहते हैं, कि हे जीव, तुम सब कुछ छोड़कर, इस पर लाग की जेस्टा कर, और कहते हैं पादमे कोई सादू हो, चाहे ग्रहस्त, मन से सारी आसकती धूर करनी चाहिए, तो ठाकुम ने कहा रहा, पहले गीता का सार, क्या है, त्यार, दुसरा उपदेश देते हैं, जीव के तुम सब कुछ छोड़कर, प्रभु प्राप्ति के लिए तुम्हें चेस्ता करनी चाहिए, और सभी को अपने मन से आसकती को दूर करनी चाहिए, यह जब आसकती दूर होगी, तभी हम भगवान को पकल पायेंगे, तभी हम भगवान के धीरे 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 करेब जाएगे, और गीता के प्रति हमारी कैसी स्रद्धा होनी चाहिए, भक्ती होनी चाहिए, जैसे शिरावकु कहते हैं चैतन्य देव जब दक्षि भारत में घुमने गए तब देखा एक व्यक्ति सामने रो रहा है और सामने देखते हैं कि सामने एक दो व्यक्ति गीता का अध्यान कर रहे हैं एक व्यक्ति गीता सुना रहा है धुसरे व्यक्ति को तब यह जो तीसरा वत्ती दूर बैटकर हो रहा था उसके पास चेतरनजयों जाकर पूस्ते अच्छा भला, तुम रो क्यों रहे हो तो कहता है कि रो क्यों रहे हो तो कुछ भुले तुम क्या गीता समझते हो तौबले मैं गीता कुछ नहीं जानता सिर्थ यह सोच कर रो रहा जान्हार है सामने अर्चुन खड़े है और वे अर्चुन को उपतेश दे रहे हैं यहां सोच कर ही मेरे आद में आशुआर है तो यहां जो व्यक्ति रो रहा है उसकी भगवान स्रीकृष्ण के पती जो भक्ती है जो फ्रेम है तो यह जो प्रेम हमें सी रामकृष्ण देख कहते हैं कि इतना ही प्रेम, इतनी ही भक्ति हमें भगवान कृष्ण के पती, कृष्ण के उप्देश के पती होनी चाहिए तभी हम इता सास्त्र का मर्म ठीक ठीक समझ पाएगे हम आगे अब बढ़ते हैं, तो पहला अध्याय है, तो पहला अध्याय क्या है? विशाद योग अब हम प्रश्ण करते हैं कि विशाद तो समझ में आता है विशाद जो सभी को समझ में आता है, कि विशाद पस्तु क्या है? किन्तों यह विसाद योग क्यों कहा गया लीता विसाद योग क्यों कहा गया तो विसाद भी जिस तरह हम प्रभु की प्राप्ति के लिए प्रभु का ग्यान प्राप्ति करते हम जैसे भगवान में तनलीन हो सकते भगवान में हम भगवान के साथ हमारा योग हो सकता है उसी तरह यहाँ जो विसाद है अपनी जीवन में यहाँ भी एक योग का कारण हो सकता है किस तरह जैसे भगवान के पास अरजुन रोते हैं भगवान रोते हैं तो भगवान के सामने रोना भी एक योग है भगवान के साथ प्राथना कर रहे है रो रहे है यह भी एक योग है और जुन किसी आहरे गहरे के पास थुड़ी रो रहे है वो इते रो है इसके पास भगवान कृष्ण के पास भगवान कृष्ण के पास सामने ही रोते हैं और भगवान कृष्ण कृष्ण कौन है परग्रम परमेश्वरे वो तो हर दील की बात जानते हैं वह तर कण कण की बात जानते हैं हर अपने प्रतिक जीव के रिधाय में क्या चल रहा है वो सभी की बाते भगवान किसमें जानते हैं और उसी के सामने बहुति है कौन और अरजुन रोते हैं तो यहां कैसा हो गया यह हो गया कि ये विशाद भी अगर करना है तो हमें किसके पास रोना भी है हमारे मन की जो चिंता है हम चिंतित हो जाते हैं मन हराव हो जाता है जगत में तो हम इसी और के पास न जाकर किसके पास जाना चाहिए ठाकूर है माँ है माँ के सामने जाना चाहिए, वे तो सब अंतरियामी है, सरवांतरियामी है माठा को, उसके पास हम लोगों ने हमारी जो विपतियां है, हमारे दुख है, उसको प्रकट करना चाहिए, हमारे प्राथना करना चाहिए भगवान के पास, तो यह भी क्या है, इस तरह का भी, इस तरह भी हम भग भगवान के साथ योग में सन्युक्त होते हैं, तो यह जो विशाद योग है, अर्जुन का यह कैसा विशाद करते हैं, करते हैं किसके पास भगवान कृष्ण के पास, और भगवान कृष्ण के पास करते हैं, अब भगवान जब विशाद करने के पस्चार गीता का यह जो उ देश शुरू होता है, तो हम देखते हैं, अधा प्रथम अध्याय है, अब यह जो प्रथम अध्याय सुरू करते हैं, तो हम अब तक जानते हैं, कि पांडव यह युद्ध किसमें हैं, पांडव और कौरों में, पांडव ने किया बारा वर्स तक वनवास किया, वनवास के प पस्टाज जब वह स्थिना पुराते हैं और दुरियोधन से अपना राज्य वापस मानते हैं तो दुरियोधन ने कहा कि एक टीखी सुई की नोग के उपर जितनी जमीन रहती है उतनी भी मैं जमीन देने को तयार नहीं हूं युद्ध के बगर आपको युद्ध के गवारा आप यह सब प्राप्त कर सकते हैं अब यह जो जमीन तुरों ने नहीं दिया और फिर युद्ध का युद्ध आरम होता है युद्ध की प्रसुती होती है और बार में युद्ध भी होता है अब यह जो उप्ते समें कैसे मालूम होता है जैसे जो वेद व्यास्टी थे एधियोत कर एंफे कि झाल सकते अब ही तो क्या है अभी युद्ध कोई नहीं नहीं टाल सकता इक तो असम्भवाइब ए और यहalad क्या करेगा यहान सम्हार करेगाद जितने भी कौरों में पानड हो के लिए दिव्य दस्टी प्रदान करता हूं दुतरास्ट को कहते हैं अब दुतरास्ट कहते हैं कि मैं अपने कुल का संभार नहीं देखना चाहता हूं मुझे अपने कुल का सवहार नहीं देखना है तो क्या किया जाए तारी कहते हैं कि मैं किन्तो सुनना चाहता हूं कि युद्ध में क्या-क्या खटी थो रहा है तब वेद व्यास्ची संजय नामक व्यक्ती को उतिश्ची देते हैं और यह ईतिश्ची देने के पशचात वहार युद्ध की चितनी भी घटना demais जो संपू्ण्य०्ध में जो क्या चल रहा है वहां सम्कुन दुद्राश्टर को बताता है तो यह जो बताता है सम्कुन युद्ध का सम्वान दुद्राश्टर जी पाते हैं अब युद्ध तो आरंभ हो गया युद्ध के दसवेदि युद्ध तो दसवेदि वेदि अपने जो बिस्म पतामा है उसको बाणो द्वारा अपने रच से नीचे गिरा देते हैं, अब नीचे गिराने के पश्चात, युद्ध दोड़ी देर के लिए रुपता है, तब संजय क्या करते हैं, जो जितने दस दिन का युद्ध का पूर्ण सम्वाद, दुतराष्ट दिन को सुनाने जाते हैं, और जब यहां करते हैं कि अपने घिस्म पितामा है, अपने रच से नीचे गिर चुके हैं, यह जब सम्वाद दुतराष्ट को देते हैं, तो दुतराष्ट का मन बहुत खराब हो जाता है, इतना खराब हो जाता है, वो चुप बैठ जाते हैं, सोच में, विचार में, और पि संजय से तो दुतराष्ट्र वाच धर्मचेत्रे गुरुपचेत्रे ममवेताश युद्सवह मामकापांडवा सेवा किमकवता सनंजय अब यहां पर यहां कि यहां कि धर्मचेत्रे कुरुक्षेत्र युद्ध का चल रहा है कुरुक्षेत्र में अब यह कुरुक्षेत्र क्या है कुरुक्षेत्र किसकी भूमी है कुरु राजा के वनसद जो थे उनकी सबकी भूमी है और यहां जो कुरुक्षेत्र में बहुत यग्य हुए देवताओं ने यग्य किया, गुरु राजा ने भी काफी यग्य किया और यहाँ पर बहुत सारे यग्य होने के वज़े से यहाँ कुरुप छेत्र को धर्मक छेत्र कहते हैं तो यहाँ पर इसी दिए दुद्रास्ट ने कुरुप छेत्र तो कहा पुरुप छेत्र के साथ यहाँ भी संग्या लगा दी कि धर्म छेत्रे पुरुप छेत्रे अब यह जो धर्म का छेत्र है तो यह धर्म यहाँ बहुत तपस्या हुई यग्य हुए पुरू राजा के वंस में जितने भी आगे राजा के सभी ने यहां तपश्या किया है और यह जो तपश्या करने के वज़े से इसको धर्म छेत्र कहा जाता है अब धर्म छेत्र में कैसा है अब हम गुंदू संस्कृति की इसाब से अपनी जो सनात्रम संस्कृति की इसाब से यहां पर भी जो यूध्ध होगा तो युद्ध जब होगा तो युद्ध के लिए जगा कौन सी चुन के रखा है यहाँ जो धर्म छेतर को युद्ध के लिए चुना गया अब तो धर्म छेतर को क्यों चुना गया युद्ध के लिए कि इसमें जो युद्ध के पाद जो नर्शंहार होगा जितने सैनिक मरेगे, जितने लोग वहाँ पर मर जाएगे उसे सद्धती प्राप्त करने के लिए यहाँ पर कुरुख छेतर रुपी धर्म का जैन किया गया तो युद्ध तो होगा, तो युद्ध का धर्म के हिसाब से ही युद्ध होगा, धर्म को सामने रखकर ही युद्ध होगा, तो यह जो युद्ध होगा, इसके पश्चार जितने भी लोग मरते हैं वहाँ पे युद्ध चेतर में, वो सब किन्तु सरकति को प्राप्त होगे, इसलिए यहां युद्ध का चैन भिया गया और इसलिए कुरुप छेत्र कैसा था यह कुरुओं के राजाओं का वन्स था इसलिए यहां पर इसे धर्म छेत्र क्या आगया अच्छा युद्ध अज युद्ध का कारण क्या है हम जानते हैं हमारे संसार में सब जगणों का कारण क्या है, भूमी, धन और स्त्री, एक तीन ही तो कारण है, ठाकुर कहते हैं, आमी जमी, जोरू और धन के त्याग को रे दिलाओ, तो मैंने क्या किया, जैसे धन, जोरू और जमी का त्याग कर दिया, तो यहां जो तीन के कारण ही, इस जगड़े युद्ध होता है, तो यहां पर कुरुक्षेत्र में, कुरुक्षेत्र में दो राजाओ की बीच में जमीन के वज़े से युद्ध हो रहा है, इसलिए यहां पर कुरुक्षेत्र में जो युद्ध हुआ, उसे धन की वज़े से हुआ, धन या जगा की, जमीन की यह से हुआ तो धार्म छेत्रे पुरुख छेत्रे बाद में आता है समवेता युयोग सवर, अज़ा समवेता युयोग सवर, समवेता माने एक तरफ कौरों की से नहीं, दूसी तरफ पांडव की से नहीं, अच्या युधत क्यूं हुआ, जमीन के कारफ, जमीन के सी है, दूरियोधन ने प्रतिकिया करिया कि बिना युद्ध के मैं एक एक जैसे तीकी सुई के उपर जुपनी जमीन देने के लिए तयार नहीं हूं। अब यह तो उसने और यह जो राज्य मुझे मिला राज्य में युद्ध में मैं जीतूँँगा, न्याय से जीतूँगा या अन्याय से, धर्म से या अधर्म से किसी भी तरह मैं इस राज्य को जीतना चाहता हूँ। अब यह दूरियोधन का भाव है अब यह दूरियोधन का भाव है तो अब पांडव का क्या भाव है पांडव तो देखते हैं तो तरास्तों को अपने पिता समान समझते हैं और जैसी पिता क्या है उसी तरह वह अपना जीवन व्यतित करते हैं और धन को सामने रख करते हैं त तो पांडव तो यॊध्ध के लिए तेयार नहीं थे जिसी भी तरह अपना जीवन निर्वा करेंगे और अपना जीवन व्यतीत करेंगे किन्तो कुंति जी ने जो माताजी है, पंच पांडव की माता जी है उन्होंने युदिस्टि को युध की आज़ किया दिया उन्होंने आज़ किया कि जाओ, तुम युध करो अब कुंती जी तो हम जानते हैं, सही सुनू है भगवान की भक्त है और इतनी दूर तर भक्त है कि उसने भगवान से अपने जीवन में दुख की याचना किया अब इदुख की याचना किया क्यों किया कि मालोब दुख में हम भगवान का स्मरण अच्छा रहता है इसलिए दुख की याचना किया अब फिर कुंती जी के मन में क्या राज्य के कुदी लोब था नहीं तो कुंती जी चाहती है, चाहती थी कि मैं शुक्स जैन आराम से जीवन बेतित करूँ, नहीं, वह तो कुछ नहीं चाहती थी, उसका सभाव भी नहीं था, वह तो धार्मिक प्रभुत्य की एक महीला थी, तो फिर कुंती जी ने क्यों युद्ध के लिए प्रभुत्य किया, वह इभरी सभा में, दुर्योधन्य, दुसासन्य, अपनी जो प्रिय पुत्र वधु है, दुरवपती को नगन करने के लिए, नगन करने की कोशिश की गई, यह तो धोर अनाचा है, धोर अधर्म है, यह बात पुंती जी को एक्तम पसंद नहीं आई, और दुसरी बात, जब भ पास, तो दुर्योधन्सकुनी, करन, इस अबने मिलके क्या किया, भगवान कृष्णा को बंदी बनाना चाहा, तो यह भी बात, मा कुंती को पसंद नहीं थी, अब यह दोनों चीत पसंद नहीं थी, और वो जानती थी, अगर ऐसे ही लोग इस पुत्वी पर राज्य तो धर्म का रास होगा, जो साधरन व्यक्ति है, वहाँ क्या हो जाए कि उसको कर्ष्ट होगा, साधरन व्यक्ति का इस जगत में सुनने वाला कुन नहीं हुआ, और इसी तरह पुत्वी पर अधर्म का प्रभाव बढ़ता जाएगा, तो यह जो अधर्म के प्रभाव को रो अब यह जो युध्य की आग्या गया इसी आग्या में प्रभुत्थ हो कर इस आग्या को मान कर अब युधिस्ट्र जी निकले हैं युध्य के लिए, अब यहाँ पर प्रशना आता है, इसके बाद हम दिखते हैं, कहते हैं समवेता यूसो माम का पांडवास चैवा, अब धुत्रास्ट्र है, कहता है माम काहा पांडवास चैवा, अब धुत्रास्ट्र क्या है, आग से अंध है, अंध है और रास्ट्र को धारन करने वाला धुत्रास्ट्र कहते हैं, अब व्यास्ची ने नाम भी बहुत अच्छा दिया, कि धुत्रास्ट्र, रास्ट्र को क्या ध भारन्तिय रास्त को इस तरह से पकड़ लिया कि अपना जो राज्य है साथ साथ में पांडवू का राज्य भी उसने हड़क दिया वह कि कोई चुछ छोडने नहीं चाहता है और सब कुछ अपना करना चाहता है तो यह जो अपना करना चाहता है और उसकी जगत के पती इतनी तुम आसकती है फ़ी वह कुछ छोड़ना नहीं चाहता है अर यहाँ पर कैसा है यहाँ पर कहता है कि माम काका ऐसाँ देखा जाए तो पांडव कि उसी की कुट्टर थे और पांडव की द्रवत् वैसा ही इडिस्टिक बानती है किन्तु नहीं यहाँ पर क्या किया उन्होंने यहाँ पर उन्हें ने कहा पहले मामक का पांडवास चाहिए पहले इस लोग में आता है मेरे पुत्र क्या कर रहा है अब मेरे पुत्र क्या कर रहा है और साथ में कहते दि पांडव आसे वह तो पांडव को वहाँ अपना पुत्र नहीं मानता और कुरुवंस के वेवी वनसच है और कुरुवंस के राज्य में उस जमीन पे वेवी हिस्सेदार है किन्तु धुतराष्ट को पसंद नहीं है दुरियोधन ने जब पापाचार करके अधर्न करके जमीन को तो अपना दिया और हर एक दुरियोधन के कार्य में धृत्राष्ट की सम्मेती रही तो धृत्राष्ट माने क्या है दिश्टिहीन हम लोग भी अपने जीवन में देखो यह जगत को छोड़के जाना ही है एक ने एक हम लोग भी देखते हैं हम लोग भी अपने जीवन में कैसा है सभी चीज को हम अपना है अपना है अपना है करके बोलते है मामका माने क्या मम इती कथियंती गायंती इती मामका है यहां मेरा है यहां मेरा है यहां मेरा है करते करते हम अपना जीवन में करते हैं आंट में हम देखते कि हमारे हाथ से सब कुछ निकल गया तो यहां जो मेरी जो प्रवुत्ती है कि मेरा पन है यहां मेरा पन को हमने धीरे धीरे अपने जीवन से दिकालना होगा तभी हम धर्म के मार्क पर अगरे सब होगे तो यहां पर धुतरास जैसा दर्ष्टी ने हो गया है माया के प्रभाव से तो हमें हम भी तो ग्माया के प्रभाव से द्रस्टी होन हो चुके हमें धर्म की द्रस्टी अपनाना चाहिए धर्म क्या कहता है इसी को हमने अपने जीवन में उतारना चाहिए तो यह जो युद्ध है तो युद्ध किसका है? कौरव और पांडव में युद्ध किसका है? धर्म और अधर्म तो यह जो धर्म और अधर्म का युद्ध है भगवान क्यों करा रहे है? कि धर्म को प्रतिस्टित करने के लिए भगवान अपना युद्ध करा रहे है अब जैसे हम देखते धर्म अच्छेतरे कि भागवान को हम क्या धर्म की संग्या देते हों, धर्म को है? भागवान healthy, विष्ण का दूसरा नाम है धर्म, और हम यहाँ भी जानते हैं – भिष्ण सहस्त्र नाम अगर पढ़े हैं, तो उसमें को. The तो आप जिस चेत्र में भाग्वान स्फय हम खड़े है रती के रूप में अर जुर के रथ में तो आइसे जो चेत्र है उसको हम धर्व नहीं कैए तो क्या कहें इसलिए धर्म छेत्र कहा गया अब यह धर्म छेत्र अब छेत्र का जो हम अगर देखे कि छेत्र यानि ग्या तो हम कीता में आगे पढ़ते हैं छेत्र छेत्र के योग ज्यानम यत्यच ज्यानम मतम्मा अब जो छेत्र का ग्यान छेत्र का ग्यान अगर हमें प्राप्त हो जाए तो हम सम्पूनत प्यान को प्राप्त करने में समर्थ हो जाएगे तो यहाँ क्या है अपना सरीर क्या है यहाँ छेत्र ही है अब यहाँ जो सरीर धर्म छेत्र है धर्म छेत्र क्या है अपना अंत्रकरण क्या है धर्म छेत्र है और यहां जो सरीर के पीछे रथी कोन है भगवान स्वयम बैटे हैं और यहां इस सरीर को अब हम धर्म छेत्र नहीं कहेंगे तो क्या कहेंगे और यहां क्या है आध्यात्मिक दस्टी से यहां सरीर धर्म छेत्र ही है और यहां कुरुप छेत्र भी है अब कुर कुरुवह करवाणी, बुरुवह करवाण explaining जितनी इंद्रिय है उसकी हम करन कहते हैं, तो यह करनों द्वारा, जैसे देखना, सोचना, चलना, आक से अक म facts, देखना सॉब, यहां जो जितनी ते भी अपनी चो करन है, यह चो करन के द्यावडात, जो करम होते हैं इसलिए हम किसी को कुरुप छेत्र भी कह सकते तो यहां पर अपना सरीर कैसा हुआ धर्म छेत्र भी हुआ कुरुप छेत्र भी हुआ अब यहां जो अपने सरीर में अपने मन में अपने अंतकरन में युद्ध चल रहा है संकूल एक तरफ मन अपना भागता है जगत के तरफ, दूसरी तरफ भागता है कभी इससे मुप्ति पाने की एक तरफ हम भगवान को चाहते हैं, दूसरी तरफ हम चाहते हैं कि हमें यह जगत की भी प्राती हो और यहां जो युद्ध है युद्ध में हम क्या बन गए दुतरास्ट बन गए दुतरास्ट क्या है या मेरा या मेरा ये मेरा ये मेरा करते करते हम अपने जीवन को बेदीत करने अब इसमें से अपना कुछ नहीं हमको एक तीन है हमको सब छोड़ के जाना है सब छोड़ के जाना है इसलिए ठाकुर जी कहते हैं जीता का ताक्ष क्या है है जीव सब कुछ छोड़ कर भगवान की प्राप्दी के लिए चेश्टा करें और फिर कहते हैं ग्रहस्त हो या सन्याच सभी को मन से आसकती का त्याक करना हो तो यह जो अपना जो धर्म छेत्र है यह सरी कैसा धर्म छेत्र है और फिर क्या है कुरुग छेत्र है और इसमें कौरों भी है पांड़ों भी है तो अपना अहमकार क्या है दितरास्ट दितरास्ट क्या चाहत है कि मुझे यह मिल जाए यह मिल जाए यह चाहिए ग्राष्ट टो हो या सन्यासि हो इसका जो हम इसका जो जुग जए खिज्यान हमें कहां से प्राप्त होगा इस घीता से हम धिरे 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 देखेंगे भगवान-कृष्टनी जितना हपना सार है वेदो काशार, धर्मों का सार, उक्लिषगी का सार, संपूर्ण सार इस गिता में भगवान किष्णन ने कहा है, तो हम अपने जीवन में किस तरह देरे देरे आगे बढ़े अगे? यह हम देखते हैं आगे, अब देखते हैं हम अपनी आप है, उसी मन में शान्ती भी है जिस मन में कुरोध है तो कुरोध के साथ हम सान्ती का भी मन अपने अंतर करण को अगर ठीक धंग से देखे till सब दिखाई पड़ता है तो यह जो समवेता यूद्ध सवकां है अपने अंदर में ही विराजमान है आपने अंदर में ही गोरव है पांड़व है आपने अंदर में ही युद्ध चल रहा है तो यह युद्ध की संग्या ध्रम चेतरे कुरुक चेतरे तो हमें भी अपने जीवन का युद्ध लड़ना है भग्मद आप सॱामी विव कानन्त खोनत जब तक जीवीत है तब तक आपके अंदर यूद्ध चली रहा है एक तरफ मन आध्यात्मिता की और जा रहा है दूसरे तरफ मन आपका जगत की और जा रहा है तो यह जो के तो every moment there is a fight between spiritual man and only man every moment direction अपनी जीवन में ये जिए चल रहा है तब युद्ध में देखते हैं अपने जवन, अपनुत्य के समय हम देखते हैं, कोरव जी ते, या पांड़ोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगोगो एसे कैसे न दरश्टी ही ना हो जाए इस माया के संसार में बंध नो हो जाए यहां हमें देखना है और किसी यह हम आगे हम देखते हैं मामका ये तो हमाँ हो गए मामका पन्डवास चेवा और अंत में कहते हैं किम कुरुवत किम कुरुवत संझे अब किम Kुरुवत हम जाते हैं यहां लुग क्या करें इस धिփत रास्त का दाढ़ पर यहां है गी पन्डव और कौो रूठ युध में क्या कर रहें अब हम जानते हैं दस दिन से तो युद्ध हुआ विजमा पितामा नीचे अक्सायाग रज के नीचे पड़े है तो युद्ध तो हो रही है तो फिर यह सब कुछ जानने के पश्याद धुद्रास्त क्यूं कहता है कि किम कुर्वत तो एक जन महात्मा थे वो कहत है किम कुर्वत मने किम विशिस्टन अकुर्वत मानि क्या विशिस्ट हुआ कहा युद्ध छेतर में तो युद्ध छेतर में जब संजय को पूछते हैं तो पूछते हैं किम कुर्वत मने कुछ विशिस्ट हुआ क्या तो यह कह प्रस्णों विशेस है यानि विशेस कि युद्ध चेत्र में कुछ विशेस घटना हुई तो संजय क्या कहता है संजय कहता है अरजुन को मोह हुआ और उस मोह का नास कैसा हुआ भगवान श्रीक्रिशन के उपदेश से उस मोह का नास हुआ तो यही एक विशेस्ट घटना घटी और यही जो इनके बीच का समवाद हम धिरे धिरे आगे पड़ेगे तो हम आज एक पहले स्लोग की व्याख्या कर चुके है धार्मचेत्रे कुरुपचेत्रे समवेता यूयत्सवा मामकाह पांडवास्चेवा किन कुरुवता संजय अब संजय को दीविदस्टी क्यों दी गई अब संजय क्या तो संजय को दीविदस्टी दी गई कि संजय पक्षपात रही था वह भगवान का भक्त था उसमें इस पक्ष को लेकर उस पक्ष को लेकर कोन पक्षपात नहीं था और जितनी भी खटना युद्ध छेत्र में ठीक ठीक होई है वही खटना है वह धितराष्ट को खूब हुँ सुना देता था अब यहां वेदव्यास की द्रश्टी से वेदव्यास के पुरपा से वह जो भक्त था पक्षपाथ हीन था उसका मन सुद्ध था इस सुद्ध अन्तकरन होने के वज़े से वेदव्यास ने संजय को दिव्यदश्टी प्रदान की और वह दिव्यदश्टी के द्वारा यूद्ध की घटनाओं को देखकर धितराष्टरज को सुना रहे है तो यहां पर हम यह जो पहले सोग की व्याक्षा खत्म करते हैं ओम शांती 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 ही स्री रामकुष्णार पनमस्त।